arpaa radio dot com की प्रस्तुति, भारतीय इतिहास। विरोध और विद्रोह का समय।
पिछले पाठ में हमने पढ़ा कि बादशाह अकबर ने 50 सालों तक शासन करके एक विशाल साम्राज्य की स्थापना की। उसके बाद उसका बेटा जहांगीर सन 1606 से 1627 तक और उसके बाद जहांगीर का बेटा शाहजहां 1627 से 1658 तक बादशाह रहे। शाहजहां के काल में दिल्ली का लाल किला, जामा मस्जिद और आगरा में प्रसिद्ध ताजमहल का निर्माण हुआ। सन सोलह में बादशाह शाहजहां बीमार पड़ा और उसके चारों बेटे दारा शिकोह, औरंगज़ेब, शाह शुजा और मुराद बादशाह बनने के लिए आपस में युद्ध करने लगे। इस युद्ध में औरंगज़ेब ने अपने सभी भाइयों को पराजित कर दिया और वह सन सोलह में दिल्ली का बादशाह बना। उसने अपने पिता शाहजहां को कैद कर लिया और कैद में ही आठ वर्षों बाद शाहजहां की मृत्यु हुई। औरंगज़ेब के शासनकाल में मुगल साम्राज्य का सबसे अधिक विस्तार हुआ। उसे कई समस्याओं का सामना भी करना पड़ा। छत्तीसगढ़ में प्राचीन शासन पद्धति ही प्रचलित थी, क्योंकि यहाँ पर किसी मुगल सूबेदार के शासन करने का कोई उल्लेख नहीं मिलता। किसानों, जमींदारों का विद्रोह। शाहजहां और औरंगज़ेब के समय में मुगल साम्राज्य के किसानों की हालत काफ़ी बिगड़ने लगी थी। पूरे साम्राज्य का आर्थिक भार उन्हीं पर पड़ रहा था। सेना का खर्च, लाल किला व ताजमहल जैसी इमारतों के निर्माण का खर्च भी काफ़ी बढ़ गया था। इसका नतीजा यह हुआ कि किसानों पर लगान का बोझ लगातार बढ़ता गया। अकबर के समय किसानों से सरकारी लगान के अलावा गाँव के जमींदार, मुखिया, पटवारी आदि भी किसानों से वसूली करते थे। जब लगान ज़्यादा हो जाता, तब किसान या तो गाँव छोड़कर चले जाते या फिर मिलकर शासन के खिलाफ विद्रोह कर देते थे। औरंगज़ेब के समय कई विद्रोह हुए, जिनमें किसानों की सक्रिय भूमिका थी, जैसे मथुरा के पास के जाट किसानों का विद्रोह, अलवर के मेवाती लोगों का विद्रोह, पंजाब के सतनाम पंथी व सिखों का विद्रोह, बुंदेलखंड के बुंदेलों का विद्रोह और अफ़गानिस्तान के रोशनियाओं का विद्रोह। इनमें आमतौर पर स्थानीय जमींदारों ने किसानों का साथ दिया। जमींदार चाहते थे कि वे स्वतंत्र राजा बने। किसानों व जमींदारों के इन विद्रोहों ने मुगल साम्राज्य की जड़ें हिलाकर रख दी।
जागीरों की कमी। मुगल शासन में अधिकारियों की संख्या बढ़ती जा रही थी, लेकिन सभी अमीरों के लिए पर्याप्त जागीरें नहीं थीं। जागीरों की कमी के कारण जागीरदारों में असंतोष और अनुशासनहीनता बढ़ने लगी। जागीरदारों के सामने आय संकट का भी दबाव था। इस समस्या से बचने के लिए जागीरों के अंदर ही खेती को बढ़ावा दिया जा सकता था, ताकि जागीरदारों की आय बढ़ सके। परंतु जागीरदारों की इस काम में रुचि नहीं थी, क्योंकि जागीरदारों का तबादला होता रहता था एवं उन्हें हमेशा जागीर के छीने जाने का भी डर बना रहता था। साम्राज्य बढ़ाने की कोशिश। औरंगज़ेब के सामने जागीर की कमी से निपटने का एक और रास्ता था, वह था अपने राज्य को बढ़ाना और दूसरे राज्यों को अपने राज्य में मिला लेना। मुगल साम्राज्य के पूर्व में अहोम राज्य था, जो कि वर्तमान असम राज्य में है। औरंगज़ेब के अमीर मीर जुमला ने अहोम राजा को हरा दिया और उसे मुगल साम्राज्य में मिला लिया। लेकिन मीर जुमला के मरने के बाद असम मुगलों के हाथ से निकल गया। मुगल साम्राज्य के दक्षिण में दो महत्वपूर्ण राज्य, बीजापुर और गोलकुंडा थे। औरंगज़ेब ने सन सोलह तक इन दोनों राज्यों को पराजित कर अपने साम्राज्य में मिला लिया। औरंगज़ेब जीत तो गया था, लेकिन उसे जल्दी ही पता लग गया कि बीजापुर तथा गोलकुंडा को जीतने से उसकी कठिनाइयाँ बढ़ गईं। यह औरंगज़ेब के जीवन का आखिरी और सबसे कठिन समय था। उसे इन जीते हुए राज्यों के अधिकारियों को अपने पक्ष में करने के लिए जागीरें भी देनी पड़ी थी। परंतु इस समय राज्यों से जितनी आमदनी होती थी, उतनी ही वहाँ के अमीरों पर खर्च हो जाती थी। इस तरह इस विजय से कुछ खास फ़ायदा नहीं हुआ और पुराने अधिकारियों के लिए जागीरों की कमी बनी रही। जोधपुर व मेवाड़ का विद्रोह। जोधपुर के राजा जसवंत सिंह के बाद औरंगज़ेब उसके बेटे की जगह किसी और को वहाँ का राजा नियुक्त करना चाहता था, लेकिन राठौड़ वंश के राजपूतों को यह स्वीकार नहीं था। तब उन्होंने औरंगज़ेब के खिलाफ विद्रोह कर दिया, जिससे उसे मेवाड़ यानी उदयपुर के राणा का भी सहयोग मिला। यहाँ तक कि औरंगज़ेब के निर्णयों से नाखुश होकर उसके बेटे ने भी इन राजपूतों का साथ दिया। इसके बाद जो युद्ध हुआ, उसमें राजपूतों की हार तो हुई, मगर वे लंबे समय तक लड़ते रहे। शिवाजी व मराठा राज्य। मराठे महाराष्ट्र के पश्चिमी पहाड़ी भागों के रहने वाले कुशल योद्धा थे। बीजापुर और गोलकुंडा जैसे दक्षिणी राज्यों में मराठा सरदारों को ऊँचे पद मिले हुए थे। ऐसे ही एक सरदार शाहजी भोसले और उनकी पत्नी जीजाबाई का बेटा शिवाजी था। शिवाजी एक स्वतंत्र मराठा राज्य बनाना चाहते थे। शुरू में शिवाजी ने छोटे छोटे मराठा जमींदारों को हराकर उनके क्षेत्रों व किलों पर अपना अधिकार किया। फिर बीजापुर के सुल्तान लड़ते रहे और अंत में बीजापुर के सेनापति अफजल खां को मारकर एक महत्वपूर्ण विजय पाई। इसके बाद शिवाजी का सामना मुगलों से हुआ शिवाजी ने मुगल सेनापति को भी हराकर अपमानित किया। फिर उसने मुगल साम्राज्य के सबसे महत्वपूर्ण व्यापार केंद्र सूरत पर कब्जा कर लिया। औरंगज़ेब ने शिवाजी को काबू में लाने के लिए राजा जयसिंह को भेजा। जय सिंह ने शिवाजी को मुगलों की अधीनता स्वीकार करने व आगरा जाकर बादशाह के सामने प्रस्तुत होने पर राज़ी किया। दरबार में शिवाजी के स्वतंत्र व्यवहार से नाराज़ होकर औरंगज़ेब ने उसे बंदी बना लिया, लेकिन शिवाजी अपनी बुद्धिमत्ता से बाहर निकलने में सफल हुए और वापस महाराष्ट्र पहुँच गए। शिवाजी लगातार मुगलों से लड़ते रहे। मुगल सेना से लड़ने का उनका तरीका अनोखा था। वे मुगलों से सीधा युद्ध न करके उन पर अचानक तेज़ी से हमला करते और नुकसान पहुंचाकर वापस पहाड़ी किलों में छिप जाते थे। इस युद्ध को छापामार युद्ध कहते हैं। युद्ध के इस तरीके से वे बड़ी से बड़ी सेना को भी हरा सकते थे। शिवाजी ने सन 1674 ईस्वी में खुद को स्वतंत्र राजा घोषित कर छत्रपति की उपाधि धारण की। शिवाजी ने सुदूर दक्षिण में तमिलनाडु तक अपना राज्य फैलाया। सन 1680 ईस्वी में शिवाजी का देहांत हो गया, मगर मराठा राज्य और औरंगज़ेब के बीच संघर्ष जारी रहा। औरंगज़ेब की धार्मिक नीति। औरंगज़ेब एक रूढ़िवादी मुसलमान था और चाहता था कि मुगल साम्राज्य इस्लाम के नियम कानून से चले। अकबर ने मुगल साम्राज्य को एक मिला जुला स्वरूप दिया था, जिसमें सभी धर्मों का आदर होता था, लेकिन औरंगज़ेब ने इस नीति को स्वीकार नहीं किया। सबसे पहले उसने दरबार में गैर इस्लामी परंपराओं को बंद किया। उसने संगीत, चित्रकला, दूसरे धर्मों के त्योहार को मनाना आदि बंद करवा दिया। फिर कुछ सालों बाद उसने कई ऐसे कदम उठाए जिससे दूसरे धर्म के लोगों को चोट पहुँची। औरंगज़ेब ने हिंदुओं पर जजिया कर फिर से लागू कर दिया। उसने कई प्रसिद्ध मंदिरों को तोड़ने का भी आदेश दिया। औरंगज़ेब के समय किसानों व जमींदारों का विरोध तीव्र हो गया था और मनसबदारों को देने के लिए जागीरों की कमी हो गई थी। ऐसे में मुगल साम्राज्य संकट से गुजर रहा था। औरंगज़ेब चाहता था कि कट्टर नीतियों को अपनाकर सभी मुसलमानों को वह अपने साथ रख सकेगा। औरंगज़ेब की इस नीति से मुगल साम्राज्य को नुकसान ही हुआ, क्योंकि यह साम्राज्य कई धर्म व लोगों के सहयोग से बना था। शायद इसी बात को स्वीकारते हुए औरंगज़ेब ने कई हिंदू मंदिरों व मठों को दान भी दिया था। उज्जैन के महाकाल मंदिर और चित्रकूट के राम मंदिरों में ऐसे दान के आदेश आज भी देखे जा सकते हैं। एक बार सूरत शहर के एक काजी के विरोध में सारे हिंदू व्यापारी शहर छोड़कर चले गए। इससे वहाँ का व्यापार ठप हो गया।
तब औरंगज़ेब ने उन व्यापारियों को पत्र लिखकर आश्वासन दिया कि उनके धार्मिक स्वतंत्रता की रक्षा की जाएगी। यही नहीं, उसकी कट्टर नीतियों के बावजूद उसके दरबार के सर्वोच्च पदों पर जय सिंह और जसवंत सिंह जैसे कई हिंदू थे। औरंगज़ेब के शासनकाल में हिंदू अमीरों की संख्या लगातार बढ़ती गई। अकबर के समय में कुल तीस हिंदू अमीर थे, जबकि शाहजहां के समय में लगभग अंठानवे हिंदू अमीर थे। लेकिन औरंगज़ेब के समय हिंदू अमीरों की संख्या बढ़कर एक सौ बयासी हो गई थी। इनमें ज़्यादातर राजपूत व मराठा थे। इन सभी बातों से पता चलता है कि औरंगज़ेब ने साम्राज्य के हित में कई अलग अलग नीतियाँ अपनाई। सन 1707 ईस्वी में औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद उत्तराधिकार का युद्ध शुरू हो गया। कई जमींदारों ने भी विद्रोह किए और अपने स्वतंत्र राज्य बना लिए। जैसे मराठों का अलग राज्य बना, जाट जमींदारों ने भी एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना की और पंजाब के सिख भी स्वतंत्र हो गए। हैदराबाद, बंगाल और अवध प्रांत के सूबेदारों ने स्वतंत्र राज्य स्थापित कर लिए। ये सभी नाम के लिए स्वयं को मुगल बादशाह के अधीन मानते रहे, पर वास्तव में स्वतंत्र रूप से शासन करने लगे थे। इस तरह विशाल मुगल साम्राज्य टूटकर बिखर गया था। छत्तीसगढ़ में इस समय रतनपुर एवं रायपुर राज्य में कलचुरी राजा राज कर रहे थे।
वाचक स्वर कशिश। Arpaa radio dot com की प्रस्तुति, भारतीय इतिहास।